नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज का डिफेंस समाचारों को। चलिए बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय नौसेना ने IAC-2 यानी कि आईएनएस विशाल के लिए डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के सामने अब प्रस्ताव रखने की पूरी तैयारी कर ली है और भारतीय नौसेना इस प्रोजेक्ट के लिए एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी प्राप्त करने की योजना बना रही है। दरअसल चालीस हजार करोड़ रुपए की कीमत के साथ पैंतालीस हजार टन के डिस्प्लेसमेंट के साथ IAC-2 भारतीय नौसेना का दूसरा स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर होने वाला है। और कहा यह भी जा रहा है कि कोचिन शिपयार्ड इस एयरक्राफ्ट कैरियर को तैयार करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। और यही नहीं दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर होगा वो अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स को भी सपोर्ट करेगा, क्योंकि भारतीय नौसेना जान चुकी है कि चाइना अपनी नौसेना की क्षमताओं को बढ़ा रहा है और इसीलिए भारत के पास तीन एयरक्राफ्ट कैरियर होने बेहद जरूरी है। वर्तमान में आप सब जानते हैं आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत हमारे पास मौजूद है, लेकिन IAC-2 जैसे ही तैयार हो जाता है तो भारतीय नौसेना को निश्चित तौर पर एक रणनीतिक बढ़त हिंद महासागर में जरूर मिल जाएगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारतीय स्टार्टअप कंपनी प्रवेग की आतिमा को भारतीय सेना के लिए electric tactical all terrain vehicles के लिए नौवां आइडेक्स ओपन चैलेंज उन्होंने जीता है। इस परियोजना के तहत ये company electric tactical all terrain vehicles को तैयार करेगी, जो कि भारतीय सेना की क्षमताओं को मजबूत करेगी और इनका इस्तेमाल स्टेल्थ फॉरवर्ड पेट्रोलिंग और टोही मिशनों में किया जाएगा। अपने इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन के साथ ये चुपचाप ऑपरेट किया जा सकता है और ये किसी भी तरीके के संवेदनशील वातावरण में आसानी से गश्त और टोही मिशनों को अंजाम दे सकता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, आपने देखा होगा कि रशिया के बाद जो भारत का सबसे मजबूत दोस्त है वो है फ्रांस, और लगातार दोस्तों फ्रांस ने भारत को हर सेक्टर में पूरा सहयोग दिया है और यही वजह है कि फ्रांस ने भी दोस्तों अब भारत को परमाणु पनडुब्बियों के निर्माण में पूरी मदद करने की पेशकश कर दी है। साथ ही वो ये भी चाहता है कि भारत के साथ वो 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास का जो इंजन है, जो कि AMCA के लिए बनाया जाएगा, उसके लिए भी वो भारत को पूरा तकनीकी हस्तांतरण करने के लिए तैयार है। और फ्रांस ने दोस्तों यहाँ पर अंडर वाटर जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसकी 100% तकनीकी हस्तांतरण का एक बड़ा ऑफर भारत को कर दिया है। कहा जा रहा है कि पेरिस में जो 30 सितंबर को एक बैठक होनी है, उस दौरान बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। आप सब जानते भी हैं कि भारत और फ्रांस पहले ही कई सारे क्षेत्रों में एक दूसरे का सहयोग भी कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो परमाणु पनडुब्बियों वाली बात है वो काफी बड़ा ऑफर भारत के लिए माना जा सकता है। और ये पेशकश फ्रांस ने ऐसे वक्त में पेश किया है जब भारतीय नौसेना भविष्य को ध्यान में रखते हुए परमाणु हमले करने वाली जो पनडुब्बियां हैं उनके निर्माण पर काम शुरू कर चुकी है। इसके अलावा जो अंडर वाटर ड्रोन टेक्नोलॉजी है वो भी दोस्तों उभरते हुए खतरों के लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाएगा, क्योंकि इसके जरिए भारत खुफिया निगरानी और टोही मिशन आसानी से कर सकता है, जिसके जरिए हमारी पनडुब्बियों की आसानी से रक्षा भी हो सकती है। यहाँ पर दोस्तों जो इंजन वाली बात है 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाली, वो काफी अच्छा ऑफर माना जा सकता है। हालांकि फ्रांस ने इसका ऑफर पहले ही भारत को भी दिया है और भारत चाहता है कि इंजन का जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है वो भारत के पास होना चाहिए, यानी कि भारत चाहता है कि उस पर किसी प्रकार का प्रतिबंध ना लगे अगर वो किसी तीसरे देश को इस इंजन का एक्सपोर्ट करता है। फ्रांस के हथियार एक विश्वसनीय हथियार हैं। अगर ये साझेदारी हो जाती है तो सीधी सी बात है भारत हिंद महासागर क्षेत्र में चीन की बढ़ती हुई आक्रामकता को रोक सकता है और फ्रांस भी खुद इस चीज़ के लिए सहयोग करना चाहता है भारत का, और वो इंडो पैसिफिक में भारत के साथ पूरी तरीके से खड़ा भी है। और दोस्तों इस ऑफर से डेफिनेटली पाकिस्तान हो या चाइना या फिर अन्य कोई ऐसा देश जो भारत के खिलाफ प्लान बना रहा है, उसके लिए ये एक बहुत बड़ी टेंशन हो जाएगी। फिलहाल इस बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। कई देश जो कि सुखोई 30 फाइटर जेट को ऑपरेट करते हैं, उन्होंने अस्त्र मार्क वन ए मिसाइल के लिए अपना इंटरेस्ट दिखाया और इन देशों में अर्मीनिया, इंडोनेशिया, वियतनाम और मलेशिया शामिल है, क्योंकि ये देश S U thirty fighter jet को ऑपरेट करते हैं। लेकिन दोस्तों भारत के लिए अस्त्र मार्क वन को इनके सू थर्टी फाइटर जेट में लगाना आसान काम नहीं होगा, क्योंकि ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज भी होगा। यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो देश सू थर्टी वेरिएंट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वो अलग-अलग रडार और मिशन कंप्यूटर सिस्टम के साथ हैं। और ऐसे में दोस्तों अगर भारत इस मिसाइल को इनके सू थर्टी एम के आई में इंटीग्रेट करता है तो भारत को रशिया की परमिशन लेनी होगी। साथ ही साथ भारत को रशिया की इस टेक्नोलॉजी का एक्सेस भी चाहिए होगा, जिसके लिए एक बड़ा निगोशिएशन यहाँ पर किया जा सकता है और साथ ही साथ लाइसेंस एग्रीमेंट भी करना होगा। लेकिन यहाँ पर एक और ऑप्शन बचता है, वो ये है कि जो ये सू थर्टी एम के आई फाइटर जेट्स इन देशों के, उनके एग्जिस्टिंग मिशन कंप्यूटर्स और रडार को बदला जाए। हालांकि ये भी इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि ये करने का मतलब है कि ये काफ़ी महंगा और काफ़ी लंबा समय ये ले लेगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल पर काम करना शुरू कर दिया, जिसके लिए डीआरडीओ ने नए फ्यूल टैंक को तैयार करना शुरू किया है। और दोस्तों ये जो टेक्नोलॉजी है वो एग्जिस्टिंग जो सिस्टम है उनसे काफ़ी तेज होगी, जिससे कि ये मिसाइल लॉन्गर रेंज तक अटैक कर सकती है और साथ ही साथ इसकी हायर ऑपरेशनल एफिशिएंसी भी होगी। और डीआरडीओ पहले ही हाइपरसोनिक मिसाइल के लिए क्रूज व्हीकल का निर्माण करना शुरू कर चुका है, जिसका फैब्रिकेशन अब शुरू हो चुका है। और आने वाला जो टेस्ट होगा वो एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल प्रोटोटाइप का फुल फ्लैज टेस्ट होगा। डीआरडीओ दरअसल दो वेरिएंट्स पर काम कर रहा है हाइपरसोनिक मिसाइलों के, जिसमें कि पहला वेरिएंट होगा सरफेस टू सरफेस मिसाइल का और इसकी रेंज होगी ढाई हजार किलोमीटर। कहा जा रहा है कि 2025 तक ये सारे काम पूरे हो जाएंगे। वहीं जो दूसरा वेरिएंट है वो एक कॉम्पैक्ट वेरिएंट होगा जिसकी रेंज 700 किलोमीटर होगी और ये एक एयर लॉन्च वर्जन होगी हाइपरसोनिक मिसाइल का। इसकी स्पीड मैक 10 होगी। तो देखिए दोस्तों, भारत किसी काम में पीछे नहीं है और लगातार अपनी क्षमताओं को बढ़ा रहा है और जानता है भारत की हाइपरसोनिक मिसाइल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए काम मिशन मोड पर चल रहा है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने दोस्तों एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है भारतीय प्राइवेट फर्म्स के लिए, जो कि अलग-अलग एयरक्राफ्ट्स के स्ट्रक्चरल असेंबली की मैन्युफैक्चरिंग करेगी, जिसमें कि Tejas mark two, AMCA, twin engine deck based fighter jet यानी कि टेट बी एफ शामिल है। और दोस्तों इन प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों को शामिल करने का मतलब साफ है कि भारत चाहता है कि इन सारे प्रोजेक्ट्स का जो काम है वो काफ़ी तेजी से हो यानी कि इनका प्रोडक्शन काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़े। इसके अलावा ये जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो काफ़ी इफेक्टिव और स्केलेबल होगा और साथ ही साथ जो टाइमलाइंस की जो प्रतिबद्धता है उसे भी ये पूरा करने में सफल रहेगा। साथ ही साथ एयरक्राफ्ट की क्वालिटी भी बहुत बेहतर होगी। बढ़ते नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। दोस्तों, कहा ही जा रहा है कि डीआरडीओ इंडियन नेवी से कह रहा है कि वो कम से कम 10 नेवल तेजस एयरक्राफ्ट को खरीदने की योजना बनाए, जिनका इस्तेमाल ट्रेनिंग के लिए किया जाएगा। हालांकि भारतीय नौसेना टेडबीएफ को चाहती है और साथ ही उनका ये भी प्लान है, एक बार ये प्रोग्राम फाइनल हो जाता है तो शायद वो नेवल तेजस एयरक्राफ्ट की ओर बढ़ सकती है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, एचएफसीएल लिमिटेड ने घोषणा की है कि उन्होंने General Atomics Aeronautical System Incorporated के साथ अपनी रणनीतिक साझेदारी की है और इस सहयोग में जनरल एटॉमिक्स के वर्तमान और भविष्य के जो यूएवी प्लेटफॉर्म्स हैं उनके लिए महत्वपूर्ण सब सिस्टम्स का विकास किया जाएगा। बस दोस्तों, अभी हाल ही में पेजर अटैक को लेकर एक बड़ी खबर आई थी, जिसे लेकर अब दोस्तों युद्ध के मायने बदल चुके हैं। इस बारे में हमें retired lieutenant colonel Umang Kohli ji बताएंगे।
इजराइल ने हाइब्रिड वॉरफेयर के मायने ही बदल दिए। एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर साइबर वॉरफेयर के साथ मिक्स करके के किल, काइनेटिक किल जो है वो प्रोड्यूस की है, रिमोटली प्रोड्यूस की है। इससे हाइब्रिड वॉरफेयर के मायने पूरे के पूरे बदल गए हैं। पहले जो हिजबुल्लाह समझता था कि हम जो है हाइब्रिड वॉरफेयर के किंग हैं और इजराइल जो है वो कन्वेंशनल वॉरफेयर करता है, बॉम्ब्स गिरता है दूर से, और हम जो है वो लुका छुपी का खेल खेलते हैं और हाइब्रिड वॉरफेयर के वेरियस फैसेट्स जो है वो यूज करते हैं। उसमें इजराइल ने दिखाया है कि मोसाद सबका बाप है। उन्होंने ये दिखाया है कि किस तरह से एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर थर्ड कंट्री के अंदर असेंबल करके पार्ट्स बैटरीज के अंदर और सेमीकंडक्टर्स के अंदर रिमोटली जो है उसको ट्रिगर करके ना केवल उन्होंने जो है 35 किल्स जो है वो की हैं, 2000 से ज्यादा कैजुअलिटीज जो है की हैं, जो कि वैसे तो नॉन फेटल हैं, लेकिन अब वो इफेक्टिवली हिजबुल्लाह उनको वॉर फाइटिंग मशीनरी के अंदर इस्तेमाल नहीं कर सकता है।
तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब आपको कोई सवाल है comment सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।